किसी किसी के बाल इतने बहेंकर जड़ते हैं कि थोड़े दिन में पूरी खेती ही उजड़ जाती है रोज 10-20 बाल जड़े तो कोई दिकत नहीं 50-50-100-100 बार्थूम बरा रहता है बालों से 20-40 बरा रहता है बालों से चार उत्रफ घर में बाल ही उड़ते रहते हैं आपने देखा होगा जहां ओश्रधिया बनती हैं जहां रेस्टूरेंट होते हैं वह सिर पे क्या पहनाते हैं लोगों को टोपी पहलाते हैं उसलिए पहनाते हैं लोगों के बाल ऐसे उड़ते रहते हैं चलते ही जड़ते रहते हैं जैसे पेड़ों से पते गिरते रहते हैं जैसे पत जड़की तरह होता रहता है साल में एक बार तो थोड़ा बहुत ज्यादा ज़टें, उसकी चिंता मत करना केश कान्तिinging shampoog केश कान्ति हेरोईल और किसी के बहुत ज्यादा ज़टे हो तो डिव्य केश तेल और डिफ्रेंट किसी को अलग अलग को जड़ नहीं रहें तो ऐसे ही फिर आमला हेरोयल, एल्मेंड हेरोयल ये सब हमने बना रखा है, फिर नारियल का तेल भी है ये अद्भूत अद्भूत है, अब ये केश कांती अपना जो है इससे करीब डेड़ गुना दूसरे लोग और एक विदेशी कंपनी है यूनिलिवर, उसने तो इससे चार-पांच गुना मुले पर इंदू लेखा बना रखा है उसका बाप है केश कांती इसका जबर दसला केश कांती शेंपू नेचरल से लेकर के सब को एक जैसा शेंपू सूट ने करता है इसलिए इसमें मिल्क प्रोटीन भी है इसमें एंटी डेंडर भी है इसमें आमला सीका काई भी है फिर इसके अंदर जो है वह ऐलुवेरा वाला भी है जिसको जो और इसके फेमिली पेक लिया करो ना वो आपको सस्ता भी पढ़ता है और अच्छा है बालों के लिए जो भी तेल लेकिया उसमें मिन्डल ओयल कता ही नहीं होना जिए उक कैंसर कारक होता है ये पांच मिनट ये भी कर लेने आमले का सेवन करना थोड़ा अनुलोम बिलोम करना हो सके तो सर्वांग आसन और शीशा असन कर लेने अद्भुत लाग है आमला किसी ने किसी रूप में सेवन करो और आमला हेरोहल भी हमने बना रखा सब तरह के हेरोहल है ये आमला हेरोहल है बाजार से सस्ता और उस से अच्छा है कोई मिन्न लोए नहीं सारे शेम्पू हैं ये सा